बात्वे चिक्वाई गइ ती और आपकर संसोधन परफ़ण नहीं परफ़ण रा स Например में चलना है सम्विधान में संसोधन के प्रकार, यानि कि सम्विधान में संसोधन इतने प्रकार से हो सकता है, पहला है, दूसरा एंगल आपका चलना है, कि जो सम्विधान में संसोधन की प्रठिया और सक्ति है, आपका ये बेर एक तिनसो परचण से चलना है, और चार संसोधन देखने ह यानि कि साथमा, चोविसमा, ब्याजिसमा और एक सोगेखों किसरा माडल आपका चलना है मूल अर्दिकारों में संसोना यानि कि फंडा पर्षेवज़ फंडा मेंटल राइट में एमेंटमेंट हो सकता है इस पर भी ज़्यादा कोचन बने इसके बाद आपका प्रेशिक की चब-चब जमना इसुड़ा बहुत ज्यादा तो नहीं और लाट में आपको ये देखना है कि बरतमा में आखिर भारती दिवस्ता कैसे संचालित हो रही है और आप कैसे खिकी है मूल अधिकारों में संच रहेगा मूल अधिकारों में संख शोधा deste मूल अधिकारों में संच रहेगा यहां से एक उचंफसा बनने का साँस रहेगा और यूपकि ये ने कैसे कोस्थ बनाया, आपका अंज रागी कैसे मादल बनाते हैं, मादल भी देखें, हेलिड़ी टालेजें, fundamental right amendment, यानि कि कोल अधिकारों में संसोर, लिखे मैंबहजित, मादें आपशार, लिखे भारत की संसर, लिखे पहला लाइम, भारत की संसर, सम्विधान के किसी भी प्रावधान में सरसोधन कर सकती है सम्विधान के किसी भी प्रावधान में संसोधन कर सकती है लेकिन मूल भूत धाचे में संसोधन नहीं कर सकती इसको बैसिक एक्टर्चर कहा जाता है या आधारी प्सां बतना लेकिन मूल भूत धाचे में संसोधन नहीं कर सकती अब पहला माडर यहां आपको देखना सतर को कर मूल भूत धाचे में पहला जो आपका मार्डर बनता है वह ही मार्डर बनता है कि भारत की संसर्थ संविधान के इस प्रावधान में संसोर भर नहीं कर सकती तो तीचार आपसन देगा और उस आपसन में आधारिक संव्रतना या पूल भूत धांचा या बेसिक की शप्टर या मूल भूत तक देख इंग्लिश वर्जन जरूर देखेगा, कौन सा, बेसिक लिखर, तो इसमें संसोधन नहीं कर सकती, सब्पने भारत की संसा, बेसिक लिखर, ये नमार जी है, मूल अधिकार में, नहीं कर, मूल अधिकार में कर सकती, आखे लिखे, मूल अधिकारों में संसोधन पर प्रथम वाद, ये भी कोचा ना दुका है, संक्री प्रसाद वरते भारत संग परक्यस के माध्यम से चला जा रहा है, यानि कि आपका फूल अधिकारों में संसर्ण संसर्ण कर सकते हैं कि इस विबात की उत्पत होती है प्रखम संविधान संसर्ण द्वारा और संसर्ण प्रखम संविधान संसर्ण द्वारा है संपत्य अधिकार को शील करती है और इन नौमी अनुस्थी जोड़ती है समिधान में और जो कादून नौमी अनुस्थी में रख दिये जाएंगे न्याइक हस्ता छेप से भी बाहर होंगे और ठाक न्यायाले उनकी बर्दता और अबर्दता का परिच्छर नहीं कर सकते यानि कि यूडिसियर रिव्यू या न्यायत उनर्विलोस कट से हुआ क्या रहेंगे बाहर होंगे और उस संपत का जो अजिकार था अब बता जाएगा वा कुछ ठीन किया गया आपका और शीन तो लिया गया पूरी तर अस्वतास का जोवा लिसमें द्वारा लिकिनास का जिर्टिया गयक्ति से भी तमाम उसको बता जाएगा अब यह आया सुप्रिम कोट के सामनी ही प्रस्म का जोगे क्या संपत अं से 366 का सहारा में पर आपका मूल अधिकार चीन सकती नहीं या संसोदक कर सकती है कि नहीं तो सुप्रिम कोट के मुख नयाधिस पतंजली सांत्री ने कहा कि संसद को पावर है और संसद हर साथ कर सकती है बस एक लाए लिखना है कि संसद मूल अधिकारों में संसोधन कर सकती है संसद मूल अधिकारों में संसद कर सकती है संसद मूल अधिकारों में संदिक्या माडर भी हम बनाते रहेंगे आपिस केस के मादें से युदी जे में और कहा कहा क्या बना है संसद मूल अधिकारों में संसोधन कर सकती है ये इसमें आया जद का नाम लिख लेजेगा पतंजली सांत्री कों जद थे तो दिक्ये लेवे मस्तर पर ये पुछा जाता है उतना तो मैंने अभी कुछ के समय का मैंने तौर बता दें कि आखिर ये निर्णे देने के पीछे कारण जा तो कारण ये जाकी भारत अभी-अभी आजार हुआ था नई-नई हम आजाती पाये थे और जो जद थे वो अमड़े की मान शिटा के थे और इंगलेंड की संसर संप्रभ चता सरोध दोनों है यानि कि बस एक काम हिनिक कर सकती इस्तिरी को पुरुष और पुरुष को इस्तिरी नहीं पहा सकती और हरे कानून पास कर सकती अगर इंगलेंड की संसर ये कामन पास कर दे कि पुरुष को भुरुष का पहंचर करना है तो कोई म्यायाले नहीं है जो इस कानून को आपका अवायर मुवित कर तो इंगलेंड की संसर से प्रेरित होकर आपका ये केस था और इस केज में भी कहा गया कि संसर्ट संबिनान में संसोधन करके fundamental right को क्या कर सकती है जीन सकती है जबकि संबिधान बनाने वालों ने कभी ये नहीं सोचा था कि ऐसा भी दिन आएगा तो फिर आपका चलता रहा मामला चलता रहा तित इसको चैलेंज के आगया और दूसरा स्विक्री इत्यासे याद रखे शच्छयन संह बनारा राजसान राज शच्छयन सिंह वरिसेज राजसान राज सच्छयन सिंह वर्सेज परात राजसान राज Barbara और इज़म गामशान उर शृप 2 शृप सुप्रेञ को इस केस में भी सेम आपका चुना होती जी है और यही कहा गया कि संसर मूल अधिकारों में संसोधन नहीं कर सकती लेकिन सुप्रीम कोर्ट में ये कहा कि संसर मूल अधिकारों में संसोधन कर सकती है यानि कि फिर याज क्या करता क्या हुआ आ गया बिचारा लेकिन आपका चीट का उदारण भी देखना है, वो भी उदारण देखना है, आप देखे दियोंगे, एक पार कीटी पहाड पर चड़ी फिर गिरी, फिर चड़ी फिर गिरी, लेकिन तीसरी बार वह क्या पागी सफस्ता, तो उसी आधार पर संकरी प्रसाद में याची हारा, सर्जन सिंह हार गए अर्षी आधेक, एक ना एक दिनेनों को क्या मिलेगी, जी आघर भी, देखे ये यू केस है, ये नेट में कोशन आया है, इस केस में आपका जजों मी भीरोधा भाः सुरू हो, इस केस में पांच जद भी लिखते रहें, इतने जद थे, पांच जद थे, और इस केस में ती इतने से निरणए आया, उसको लिखते रहे है, साटकट में तो पांच जजों की फीट परते थी, और इस केस में जो निरणए आया थे, वह आया तीन दो, यानिके तीन निरणए के पच में थे और दो जज जज वीरोज में थे, तो जो नेट की परिच्छा में पुछा जाता है कि सर्जन सिंह के वाद में इस जज ने वी पर्टुमत में निरणए दिया, और आजकर नया माडर ये चल रहा है, तो पहला लिखे मुखिन आदेश, भजू जिन आदेश भी चलता रहा है, मुखिन आदेश से गजेंद्र गटकर, C.J.I. Chief Justice of India, गजेंद्र गटकर से, ल दिखना फिर आपका और पमत में दूर लोगों ने अपना दिल निरणए विचे में कबल को में निकवा जाए, तरम से चल रहा है, निरणए इस केस में क्या आया, इस केस में फिर वही पुरानी तहानी दोहर कबल आई गई, कि संसत मूल अधिकारों में संसोधन कर सकती है, इनके संकरी फ्रसाज के मामले में दिये गई जिरणए को फुना सुप्रीम कोर्ट में क्या किया गुवरा, कि संसत मूल अधिकारों में क्या कर सकती है? लेकिन एक बात जलूर आई कि अलिस्टे गिरोधा भास पेश्टू हो गया और दो जजों ने अल्कमत में दिर रहे दिया और कहार कि नहीं आपका दसट्रे कि संसत को पावर नहीं है कि वह मूल अधिकारों में संसोनत कर दिया तो भी अल्कमत तरीके अल्कमत में निर रहे जर्टिस हिदायत उल्ला एवं जर्टिस मदभूलकर ने दिया अल्कमत में निर रहे जर्टिस हिदायत उल्ला एवं जर्टिस मदभूलकर ने दिया मद्वोल कर, जब किस आपका अंगिदायर चुला और मद्वोल कर, पूछ सकता है बहुत अंदर जाता है, इसके बाद आपका पूछा जाता है, कि इस जद ने सौर प्रपन, इस पूर किसारा किया था, कि संबिधान में कुछ ऐसे तत्व है, जिन में संसद संसोधन नहीं कर सकत, वगर आपकर कि मूल भूत धाचे का, फलका का इसारा दिया था, और वा दिया था, जब किस मद्वोल कर, मद्वोल कर नहीं ये कहा था, कि संबिधान में कुछ ऐसे तत्व है, जहां कि संसद को संसोधन करने की सकती, अब समस्या लिए आई कि वगर ती दो से निरने आया, तो बहुमत का निरने मानी होता है, लेकिन आपका इरोधाभास की सुरुवात भी इसी दिरने से ज्या हुई हुई, तो बहुमत में जब किस मद्वोल करने ये कहा की, या कहा कि संविधान में कुछ पैसे तत्व हैं, जिसका संसद संसोधन नहीं कर सकती, जिसका संसद संसोधन नहीं कर सकती, यहीं से मूल कूत छाचे का निकास सुरू हुआ। यहीं से आपका बेसिक इसकट की सुरूबात होती हैं, आई थीसरा हातना और थार टीसरा क यपी के बोलग नाग बना बन्जाब राद क्रम से लिख्टे अगा, उभ एक रम से लिख्वा जा रहा हूँ तरह टूपे ना क्रम कुटे गाठस कि धाना त्षे कारेजे़शे भी बहार हो जाए अगर एक गुणिया मिस कर गई तो क्रम क्या होगा माला का चच्चान का डूप जाए तो इसलिए केश क्रम से याद रखेंगा अब देखिये कैसे कैसे कोचन इस से बने है अभी निख़ा रहा है निखिए गुलक नास वर्षेज की एट आप पंजाब A.I.R. 1.9.6.7 यानि की उनाइस सरसट सुप्रीम कुछ मुख किन्याद इस सुपाराव बहुत सामानी बाते लिखे तब को बताए जाए मुख किन्याद इस इसमें के सुपाराव पूचा जा जा जुकार सुपाराव पूसरा कुल जा जास्व के सच्छय इले में कुल जा जरूर याद रखेगा कुल जाजुकी संख्या इले में यानि की इग्यारावती देखे यह, छे पांच से दिनड़े आया यानि की छे लोग वहुमत में दिनड़े दि Comic और पांच लोग अल्गुमत में, इस केस में सम्तरी प्रसाद कथा सर्जन सिंह के वाद में दिये गए दिरणय को सुप्रिम कोट ने अपास कर दिया या है के साइड दर्दिया गुलाट दिया, इस में लिखे नीचे, इस वाद में उपर्युक्त दोनों निरणयों, ना उने लिका जाएगा, उपर्युक्त दोनों मत्रब पहरा दुसरा आगा, ये उपी जे दूगार मनाया कोच्छा, प्रसक कर दोन्याको एगे उपर्युक् उपर्युक्त दोनों वादू में दिये गए निर्णयों को उचितन न्यायाले ने सेटे साइट या अपास्ट कर दिया उलट दिया अपास्ट कर दिया या उलट दिया अब दिया अब दिया निर्णयों को उलट दिया गया देदिया भारा संखरी प्रसाथ उस्तरा सजन सिंग इसरा आपका जोनों और जोखा इन में से कोई है इसमें आपके निर्णयों को चापत लाइन जोगा है वे जरू देखता है पहला निर्णयों कि आपका संसत मूल अधिकारों में संसोधन नहीं कर सकती लिए पहला फास्ट आया कि शंसत मूल अधिकारों में संसोधन नहीं कर सकती सरसंबिधान ने संसोधन कि सकती नहीं दी गई है बलके केवल और केवल तीनसव परसट क्या बताता है? प्रक्रिया लिखे अंच्छे निर्णा लिखे दूसरा पॉइंट क्या है लिखे अंच्छे 360 में केवल सम्विधान में संसोधन की प्रक्रिया दी गई है यह निर्णा क्या लिखवा जा रहा है केवल संविधान में संसोधन के क्या दी गई है प्रग्रिया आपको पावर नहीं है तीसरा आए लिखे हैं हो गया नहीं है तीसरा पड़ लिखे इस वाद में भविश्यलच्छी विजिरणे का सिद्धान्त प्रतिपादित गिया गया इस वाद में भविश्यलच्छी विजिरणे का सिद्धान्त प्रतिपादित गिया गया इसको समझे भवविश्यलच्छी विजिरणे क्या होता है भविश्यलच्छी विजिरणे इंटर्व्यू में पूछा जाता है और जुरुस्पुदेंस में पूछ सकता है अज़ते से त्यारों के गए नहीं देता है याजिक के बंच में आपका अप्ट जो पीपीशन दायत किया रहता है उसके बंच में लेकिन याजिक को कुई रिप नहीं देता है लेकिन याजिक को कोई अंखोस नहीं मिलता और ये कहा जाता है कि आप जीते लेकिन जो ये मैं फैसला दे रहा हूं ये आगे आने वाले मामलों में लागू होगा आपके मामले में नहीं ये अच्छ से अफिरे पत्ष में देता है लेकिन याजिक को या प्रिपिशनल को कुई डिप नहीं दे और उस फैसले में जो प्रतिपादित से धानत है वो कब से लागू होगा भविश में आने वाले मामलों किसी को हम क्या कहते हैं वह विशिल अच्छी दे रहा है इसी परतें बढ़ा के देखिए तन पच्छाथ इस केस में आप कहता सकते हैं कि पूरी तरह संसत का पर काट दिया गया था और संसत पर सुप्रीम पोर्ट ने चाभू जलाया कि पहली बार हमारा सुप्रीम पोर्ट बता दिया कि संसत सरोच नहीं है बलकि सरोच कौन है आपका न्यार काट और यहीं से आपका संसत और सुप्रीम पोर्ट के भी विवार शुरू हुआ देख और पोर्चन बन सकता है कि मूल अप्र सुप्रीम पोर्ट और संसत के भीज डिस्प्यूट आपका कम से शुरू हुआ तो गोलक नाथ के वार्च और सुप्रीम पोर्ट ने संसत से मूल अधिकारों ने संसत के सक्ति क्या कर ली चिन दूए आपको पावर नहीं है यह आपके रही तो देखें इतिहास आपका इतिहास में चमना है इसकी बाद आपका संसत बवख खला गई और संसत बवख खला गई और ये सोंची कि यह शुप्रीम पोर्ट कौन होता है हमारे अधिकार में हस्ता शे कुखड़ने वाला और संसो और आपका 24 वार्चिस और इन संसोधनों को फिर एक पार सुप्रिम पोर्ट में चाइडेंज किया गया और चाइडेंजी करता थे केशवानन्द भारती, यानि कि आपका मठा देश थे, अप्ट भई अभी आया था कि एक बाज कर गया है, केशवानन्द भारती हार गया थे, अभी दिया थे पेपर मैं लगला थे, कि सवानन्द भारती दूर से कीरल राज थे, अधिके कोर्चन भारती चूप गया था, गोलगनात में लिखे, उपएट पुड़ा हो जे गोलगनात में बना है, उसको गोलगनात वाले वाद में लिखेगा, एक कोर्चन चूप राया, मंदी कि हलका साइस की पुड़ाता है, तुवाही समस्या है, यह कोर्चन चूप जाता है, और यह कोर्चन दोति पार उपीजे में आकि आखा है, कि गोलगनात के वाद में निरणय इस तारीक को दिया गया, वह तारीक कर पूच्चा गया, 27 परवरी, 960, लिके, गोलगनात में लिकेगा, निरण कि रेख लिख लिख लिखे रट कर जाएगा 27 फ्रावरी उनाई सो सर्ष ये दो बार रिपीट किया है लिख लिखे आगे लिखे बाई चौथा केस लिखे कि सुवानन्द भारती बना कीरल राज कि सुवानन्द भारती बना कीरल राज ये आयाग 273 सुप्रीम पूर ये आयाग 273 सुप्रीम पूर पर समाई बाते लिख लिखे लिखे इस वार में कुल 13 जजों की पीट पर्टी ये जीएस में भी सब्रार था इस वार में कुल 13 जजों की पर्टी थी जो अब तक किसी लाज में बढ़ा लेना है जो अब तक की सबसे बड़ी पीट है ये कूचन अभी PCS में भी आया था और टीपी में भी साजा था हमने का जगा आया कि अब तक किस केस में सबसे अधिक जजों की पीट पर्टी थी तो कि सवानद भार थी खिर दूसरा कोचन बन सकता है कि सुप्रीम कोर्ट में अब तक सबसे बड़ी पीट कितने की पर्टी हैं कितने जगों की किस केस में इसमाना था चलिए आगे बढ़िए निर्ड़े आया साथ छे से लिखे जो निर्ड़े आया वह सेवें शिक्स से आया यानि कि साथ जड़ पच में थे और इस छे जड़ क्या थे विरुद एक अगर इधर हो जाता तो मामला प्रट जाता ये आपा ये निर्ड़े की तारीख तक पुछा जाता है तो 24 अपरेल उनहीं सौफ ती हत्तर ये भी पोचन आतुका है निर्ड़े की तारीख, 24 अपरेल उनहीं सौफ ती हत्तर इकी लगाता चिसमें आपका सुनवाई हुए से बहुत लबिगे ड़िवाग्ण ऐसे तैसे एकृति दिन पात्ता आ दो नगाथा सन्हाई नहीं हुए जितना दिन इसकेस में हुए उसक है इन était लगाता सुप्रेम पोड में शुन्वाई हुए वो, ईसकी नहीं है, आम गद me मैं के दूँख करना हैं जो इसको कल नहीं कार्म कर देचे आहलू, सिक्क्टियेड समouse में जिंखा और आद में गया जाँ, अपर इसको कर दो, और किया कर दो अब आये देखे चनौ दिर दी गई इसकी चोबिसमा संपिधान संसो दन पचिसमा संपिसमा उन्तिसमा इसको चाहिवेंद किया गया और इस संसो धनो द्वारा हुआ क्या था वहले ये देखिये और तब के स्वानत भार्ति का वाति देखिये जब आपका उलक नाथ का मामले में जिर्वे आ गया और सुप्रीम कोर्ट ने बता दिया कि मैं बड़ा हूँ यही से अब संसर्दी बाउख ला गई और देखिया चाहिए 24 में संपिधान संसो धन वारा संपिधान में चेंजिंग लाई गये वह उसको देखना है च गया था कम से कम पहला हम 6362 में संसो धन किया गया काफि और संसो धन पहला किया वह गया कि कर दिए विजल दुथ कुकि चेंजिख में यह कहा डिया कि 363 के 689 अं 370 तो अब आपका पहान में क्या निskह है घ्यान संपिधा था व्रटेया है जोबी समें संभिधान संसोधन और दिनियां इसके बाद आपका ये फिर ये हुआ कि राख पस कही आना कानी नौ कर लें तो आपका फिर संसोधन किया गया कि भारत का राट पर संभिधान संसोधन इधेर पर और मच देने के लिए क्या होगा आपा ये भी दो ती पर पोचाना जुआ है कि संभिधान संसोधन दुआरा होगी सोबिस तिसरा आपका ये कहा व्याता का सकते हैं कि सुप्रिम कोर्ट दौरा कि जू ये अनुचेद तीसाओ और सट के तहट संभिधान संसोधन होगा यह अमुशे 13 a में ला या विधि माना जाएंगा गिन उप्षिते आहरे 168 में संसोधन करे कह दिया गया यही of 659 में जो संसभन संसोधन करेंगी वह अमशे 13 a में विध नहीं माना जाएंगा वहह संसदा लिए 23rd, distancing means. बाइट लेकिन अब चार्दिन करहा में क्रीमें निप्चा जाता है। दिखें ये आपका चौदिश में द्वारा किया गिए। कि शवानंद भारती ने सबों को चनावदी दी और सुप्रीम कुड ने निर्ड़ाय किया। और निर्ड़ाय क्या दिया। अबवा चिर्ड़ाय दिखें। इन प्लाय में बस चिर्ड़ाय काता है। भारत की संसत संविधान के किसी भी प्रावधान में संसोधन कर सकती। यानिकि इन तरह सुप्रीम कूड ने संसत को कुली क्या दे दी। चुप्र लेकिन एक लेकिन लगाके फिर अपने अडर में ले लिया। यानिकि इसका मतलब यह हुआ कि कर दिया जा कि आप जो यह पनीर है आपका है। लेकिन तभी खाएंगे जब गाना सुनाएंगे। तभी खाएंगे जब डान करेंगे। और कौन सा डांसा करना आअडा डांस चल रहा है। आपका मोर्री और नागी तो प्रेल मारजेदा। आटटएंगे हाटटएंगे। अब ये पुरवर्ती सर्था हैंजि पढचाट वहती। पुरवर्ती हैंगे। तभी मिलेगा जब जब क्या करेंगे। आपका हाट अटाएब, दांस बडें, नाट, वाट वाट बडान्स, कएड़ा डांस, खाईब, कई डांस बडान्स, बड़ान्स, बडें और सभी डांस मुझूद हैं जो लोग नहीं पड़े हैं, या एरेलगी पास करते हैं डाइरेक्ट और कुछ नहीं पड़े हैं, जो इसमय एक साल कम से कम देना पड़ेगा कर्फिशन के लिए तयार करने हैं, और यहां जाजा लोग भाई पके पताया हैं, तो में दोनों चुले कर चलना हैं, इसलिए सुप्रीम पोर्ट और हाइपोर्ट और आपका संसत में क्या बढ़ाएंगें, अबी तो इबात उबन हुगा, इबात इक चाया जाएंगें, दिखिए क्या निरणय के सवालन धार्ची में आया, एक लाइन में बद जाजी हैं, कि भारत की संसत, संबिधान के किसी भी प्र अधान में संसोधन कर सकते हैं, लेकिन संबिधान के बेशिक की स्टक्चर या मूल भूख धाचे में संसोधन नहीं कर सकते हैं, तो मूल भूख धाचे का सिधान किस केस में प्रतिपादित किया गया कि सवालन धार्थी और किस ने आया वे ने प्रतिपादित किया सुप्र श्रिंपोर्ट के अमेरिका का कुट्स, तो बिमफोर्ट संशद ने प्रतिपादित किया कि न्यायाले ने, न्यायाले ने किया और आपका किस केस में किया कर सकते हैं, तो केसवानन और इसी पर आज तर चल जब रहा है, लिखे इसको बजी, निरणा लिखे एक लाइन प्रावधान में संसोधन कर सकती है, एक लाय लिखे, लेकिन मूल भूट धाचे में संसोधन नहीं कर सकती है, यहां में लिखवाना जरूरी है, लेकिन मूल भूट धाचे में संसोधन नहीं कर सकती है, अब सुप्रिम कोर्ट से लोगों ने पूछा, यह मूल भूट धाचा क कि तुलिया का नाम है तो सुप्रीम कोट का दाने से इंकार कर दिया और ये कार कि संसत संविधान में संसोधन करें अमारे पास चुनवती दी जाएगी और तब मैं विचार करूंगा कि बेसिक इख्थक्तर इख्थक्तर वहा है कि यनकि इसारों को अगर समझो तुराज को क् सुप्रीम कोट के दिल में चुपा है कि किसे वह बेसिक इख्थक्तर मान अभी आपका जो राटिये नायच से उख्थी है उसको बेसिक इख्थक्तर मान कर रद कर दिया तो आगे बताए जाए आगे दिखे भाई आपका कि केशवाना धार्टी के वाद में ये निर्णा आ इसमें अपास किया गया तो के सवाना लेकिए गोलक नाथ के वाद में दिये गये निर्णय को इस वाद में अपास कर दिया गया तो ये ना फोर्चन बन सकता बूलब नाट के वाद में दिये गए निरणे गुर इस वाद में के एसा इंट शुक कर दिया था कि संसर मूलब इधितारों में संसोधन नहीं कर सकते लेकिन सुप्रिंगापनेरों के एसे में कारता कर सकती था किसमें नहीं करेगी, बेसे ही किसमें, भगला ग्रेशिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक्षिक् इसमें जो कोचन बनता है वो देखिए सौर प्रथम इस केस में मूल भूत ढहांचे के आफकार परी छड़ किया गया देखें सिद्धान प्रतिपाजित किया गया केसमें के सवानन भारती लेकिन सबसे पहले विचार करने का मौका आया सुप्रिम कोड के साथ में किस केस में यह पूसक दारब देखिस में स्रीमति इंदरा नेरुगा थी वर्थिद राज दराब और इस केस में दो बातें पीबातें लानी है सबसे पहले इस केस में बेशिक इस्टक्षर का कर सकते हैं कि परिच्चण किया गया आप्सिदान प्रत्कादित नहीं परिच्छा, तो कौन सा आपका श्री मतिंदरा नहरुगाद ये दूसरा स्वतंत्र एवं निस्पच नहाए पालिकाद और स्वतंत्र एवं निस्पच चुनाव। ये दोनों को बेशिक किर्टक्चर माना किसमें सुप्रीम कोट में और किस केस में स्री मतिंदरा नहरुगाद और यहीं प्यार में पिछली बार आविच्छा, लिकें तीन इंगर से इसको सौर प्रखम मूल भूत धाचे का परिच्छण इस वाद में किया गया तथा अच्छे स्ट्रक्ट के पिछली बार भार बना जिवांजे में तथा स्वतंत्र एवं निसपच्छ चुनाव। न्यायाले की स्वतंत्र एवं निसपच्छ चुनाव। न्यायाले की स्वतंत्र एवं निसपच्छता को उचत्र न्यायाले ने बेसिक इस्ट्रक्चर माना। यानि केस में स्वतंत्र नहीं याद रखें। क्या माना है इसको बेसिक इस्ट्रक्चर यानि की मूल भूख धांचा। और इसी आधार पर जो ही बताया जाएगा आपका एडोकेट वाला। आगे चलिए भाई केस के माज्यों से। जब किस्वानन भार्ती का केस आ गया तो फिर समस्थ बाउख लागे। और आपका बाउख लाकर बहुत ज्यादा स्वतंत्र की और इसे विहार जे में इस पार बनाया भी था वह बोच्चर में निकल रहे हैं। मीनी संविधान या मीनी संविधान इसे कहा जाता है तो 42 में संविधान स louis लिखके व्तन पचाप, एक क्लरण लिख्याद लिखे रहे हैं। केसवाननद भार्ती केवाजि के पचाप, उनब क्याओक लिखके बहस्तों किंदर गाधीवार दे मिच में उलभा बाण इसको उप्रम में नहीं रखना जाद यह अलग से बता गया था कि सवानत भारती के वाद में दिये गए निरने के परचाथ भारत की संचर ने मुख के रूप से भारत की संचर ने मुख के रूप से ब्यारिसमा संचोधन उनैसोग सिहत्तर में किया ब्यारिसमा संचोधन उनैसोग सिहत्तर में किया जिसकी तवद एक लाएन आव लिखे जिसके तवद सब से ज्यादा संचोधन किये गए यार्निकी पच्चासों से ज्यादा किया गए जोड़े गए जिसके तवद से ज्यादा संचोधन किये गए इस कारण से इस संसोधन को नीनी संविधान कहा जाता है मुख्य रूप से इसी मिलाए में लिख ज़िए में पूरा नहीं रिखा जाएगा मुख्य रूप से और छेट की सौप और सट में कंट चार और कंट पांच जोड़ा गया याद रखेगा कौंसा कंट चार पांच कंट चार और पांच जोड़ा गया जिसके द्वारा नियाई उनर उलोकन पर रोक लगाई गई इसके द्वारा नियाई उनर उलोकन पर रोक लगाई गई इस संसोधन को चनावती इस संसोधन को चनावती मिनरवा मिल्स वर्सेज यूनियन था इंडिया ये भी पूचा रहे हैं मिनरवा मिल्स अंडरलाइं कर लिजेगा मिनरवा मिल्स वर्सेज भारत संद इयाई एक उनर इस सवकस्षी सुप्रीम पूट मिनर्वा मिल्च के वाद में चुनवकी दी गई, लिक्रिया जनका नाम लिखिया मुकिनाधिष्टे चंद्रचूनु इस वाद में अंचेद तीन सौ परसट के खंद्रचार और वाद को असमभाई धानिक मुशित कर दिया दे इस वाद में मिनर्वा में इस वाद में अंचेद तीन सौ परसट के खंद्रचार और भाई को अबर या वसमभाई धानिक मुशित कर दिया दे यानिकि बने हुए हैं वैकि लादू नहीं होती याद रिखते हैं बने हैं पढ़ना भी हैं लेकिन इसके अतात कोई का यानिकि प्वावाई यहां से अब आगे नियम एक बनाया गए कि केशवनांद भार्ती से उफाई है कि तब आगे बड़ा थे लेकिन उसके बेसिक क्रच्छर में संसोधन नहीं कर सकते अगल संसोधन वारा संपिधान के मूल तक दिक्टर्ण होते हैं तो सुप्रीम कोड उस संसोधन को अंकार्जुसनल या अबर्ज मुचित करने की क्या रखेगा अब एक आपका और पचार नौमी अनसुची यानि कि नौमी अनसुची बती इसका क्या होगा ये भी तो क्याम में है अब सुप्रीम कोड की जड़ी अजर इसी पर पड़ी और उनाई सोधी का के साया वावन राव का और बढ़तमा में आई आज शिल्व तो लिखे भाई एडिंगा लेजे को रखे नौमी अनसुची नौमी अनसुची लिखे एडिंगा लेजे नौमी अनसुच अनसुची नौमी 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 अनसुची न दूसरा कोशन आपका आया, ये अनुसुची का महत चाहता, तो महत यहीं था, उनकी न्याइक उनर विलोकर और रोकना, यानिकी फिर एक बात मौलेचे, जो कानून इस सिदूर में रख दिये जाएंगे, उसकी बाइदका और अबाइदका की जाज, सुप्रें कोट और कोट नहीं करता, इसलिए रखा दा, इसको तूसरी मासा में लिक्वार चाहता है, इसलिए रुठाइड़ान सिदूर, कला कुछ जाएंगे, अनुसरी आपका ये ऑख दूए तूबने रिकार चाहता है, इसलिए रूपका है, और आपका यॉठाव नहीं कारा है,नुसरी प कर दो कि और रूम कर भाद़े कर दो काया है